जो है पहली क्लास हम शुरू करता है अच्छा HTML के लिए जो हम बुक फॉलो करेंगे वो हम करेंगे यह वाली बुक फॉलो करेंगे अपने स्कोर्स के अंपर ठीक है लेकिन इस बुक को स्टार्ट करने से पहले इस बुक को अभी मैं बंद कर देता हूँ हम जर यह बात समझ लेते हैं कि HTML है क्या चीज यह क्यों असका हुआ होती है जर इसका बैक्राउंड हम समझ लेते हैं अच्छा तो इसका जो बैक्राउंड है ना वो यह है कि मैं यह प्रोजेक्टर बंद कर दिया है ताकि आप लोग डिस्ट्रैट ना ताकि मेरी अवास्तिर सुन सके हैं अच्छा देखें जी थोड़ा साथ पीछे चलता हैं जब यह वैबसाइट वगरा नहीं आई थी और जब कंप्यूटर नहीं नहीं बने थे कंप्यूटर नहीं बने थे तो उसके फॉरणड बाद यह इंटरनेट बन गया था अच्छा लेकिन यह इंटरनेट का जो इस्तामाग था वो यह था कि दो कंप्यूटर आपस में कम्यूनिकेट कर सेते जो आपने टर्मिनल भी पड़ाया था तो उस टर्मिनल के साथ जए इसको ये बात करवाते थे दो अपस को आपस में अच्छा फिर थोड़े दिन के बाद क्या हुआ? कि GUI इंट्रोड्यूस हो गया अच्छा अब ये GUI क्या चीज़ है शुरू में तो CLI पर चलते थे कंप्यूटर ना जो काली स्क्रीन इसको CLI स्क्रीन बोलता है अच्छा तो अब ये तो इन्मेंशन हो गई माउस की तो GUI में ना फिर वैब ब्राउजर नाम के सॉफ्ट्वेर बनाए गया जो आज गूगल ग्रोम और फायरफॉक्स के नाम से ये वैब ब्राउजर सॉफ्ट्वेर ये बनाए अच्छा उस वक्त जो सबसे मशूर हो था नेटिसकेप नेविगेडर उसका नाम तो बड़ा मशूर था उसना तो ये बन कि अजीग ब्राउजर ना अच्छा शुरू शुरू में जो इंटरनेट जब था बनाता तो उसको पब्लिक यूजर में नहीं लिया गाता था था वो मिलिटरी उसको यूस करती ती या कुछ उसको इदारे उसको इस्तमाल करते है तो उसको पब्लिक के इसतेमाल के लिए असर में नहीं बनाई गया विए तो इन्तरनेट से आप क्या समझते हैं कि अर इंतरनेट क्या है what is internet इंटरनेट को भी हम पब्लिक करते हैं लेकिन पब्लिक करने से पहले यह समझ लेगी है किया चीज तो आप जब वर्ड सुनते हैं इंटरनेट तो आपके जहन में क्या बात आती है ज़र आप लोग मुझसे शेयर करें अचा, रजब ब्रेंड्स ट्रोंओन का सवाल है कि इसके उन्नर ब्राल पे साही घलत नहीं है आपको गया आपको आप को जो समझ आते है आपको बताँ एंका इसकी स्की आता है कोई को अचा, आपको जो बता है सब पता है घकी पताऊ आपको दो एसbnिया और थेm अच्छाल फेंस जड़ बंद करने सारे ना और लाइत बहुत जाना निदे बहुत जाते हैं फीछे की खास टोर पेज़ादे सारी लाइते हैं विल्त लंदेरे माल बनाया वर बनाया में अच्छाल जब लाइत कम हो तो नीन देद बन देहितु तो क्लास में लाइटिंग होना जरूरी हो, वैसे ही प्रोएक्टर जोना बंद कर दिया है अचाहिए और कोई आप में से ओपिनियन देना चाहिए जी दोस्की अचाहिए और कोई आप में से सर पीछे में से कोई बताना चाहिए सर आप में से कुल अचाहिए जी सर तो क्लेक्शन अफट साइट्स सभी बताया है सर दोगों है लेकिन इसको देखने का एक दूसरा नजर भी है अचाहिए इंटर्नेट जो है वो असल में क्या चीज है कि बहुत सारे कंप्यूटर को आपस में तारों के जरीए अगर जोग दिया दे तो वो इंटर्नेट बन जाता है अगर बहुत सारे कंप्यूटर को आपस में तारों के जरीए जोग देता हूंग तो अगर मैं इन पचास साथ कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ जूँ तारों के जरीए तो ये मेरा छोटा सा इंटर्मेट चुन्ना मुना सा इंटर्मेट आजएगा उनकी इतनी सिंपल सी मिसाल है इंटर्मेट की तो इंटर्मेट की डेफिनेशन हमने क्या देखी तो यह सारे आपस में connect होगी है तो यह तस लोग खड़े वे हैं अगर दस होग आपस में एक दूसरे से हाथ मिलें तो कितने handshave होगे तो यह वह वाला सिर्थ कि तमाम computer ना आपस में एक दूसरे से connect है तो यह 50 computer अगर इस computer room में वाजूल ने तो सम्हाव computer number 1 तो 2, 3, 4, 5, 6 लेके पूरे 50 तक सबसे connect है computer 2 तो यह वह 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 वन, 3, 4, 5, 6 लेके पूरे 50 तक सबसे connect है तो किसी तरह onwards अच्छा कैसे connect है? तारों के जरी है अब आप सोच रहोंगे कि यहार मैं तो जिस इंटरनेट से connect हूँ यहार तो तो तार नहीं हो तो वाइ-फाई है तो वाइ-फाई ना छोटे scale के होता है जिसे एक कप्रे में लगकिया था अच्छा कर दो ताके मेरी आवाज ना पीछे तक वैसे ही आजए यहार देखो फैन का यह स्विच का है इसको बंगड़ा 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 यहार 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 पीछे कौन बेटावा है स्विच के बास ऑजब आजब है ओजब है आजब इसके बटन है वह से नहीं है वह स्विच्टाइब अजब आजब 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 अजब आजब तो इसी तरह मैं आप लोगों से बूचूंगा कि जो लोग सब्सक्राइब करना है तो क्या आप करेंगे बन तो आप यह याद कर लें किस चीज का है ताहिके जब भी आप अपको पता हो कहते हैं जाज में कार्ट निकालके यह एमर्जंसी पढ़ने कैसे होता है यह थो अपको यह थोशीम क्या है यह जाग खाहता है कि वगो गष्पी यह शथिचिए खालोंैं दीन तो नहीं एता है किए शिर्फ il меся. वह पर निगल जाता है और भी अपर वापस नहीं लगता है तो पर दूसरा होता है, गाड़ी में वह नहीं लगता है तो इसलिए उसको खोलने की कॉस्ट अच्य खासी है मैंने का यार हमी मैं किसी दिन करूंगा इनके साथ यह सीगिगी वैल तो इंटरनेट के बारे में बता रहता हूं, कि इंटरनेट वे वो क्या चीज होती है, यह हम देख रहते हैं, तो सीट को जड़ा मैं तुछा कर सकूँ, ताकि मुझे पीछे तक वाले लोग ना, चेहरा मुझे नजर आया हैं, पीछे वालों को नजर आ रहा हूं ना मैं, तो मैंने आपको बताया कि इंटर कनेक्टेड कम्प्यूटर्स जो हैं, उनको हम इंटरनेट कहते हैं, यह रहा हैं, यह भी मैंने बताया है कि यह वाइ-फाई वेगर यह तो एक कम्रे के लिए होता है, कि कम्रे में अपने लगा लिया, यह 4G जो होता है, वो 1 महले के लिए होता है, 4G के टावर ना, एक 1.5 km से जाते दूर काम नी करता है, फिर हम तो यह होता है ना, आप किसी भी जगा खड़े होंगे न शहर में और आप इसे नजर दोड़ाएंगे तो आपको कम से कम चार पांच टावर नजर आजेंगे अपने आसपास तो वो एक छोड़ता है दूसरे से कनेक्ट हो जाता है तो हमें लगता है 4G पूरे शहर में आ रहा है हलाग ऐसा नहीं फिर एक तार पाकिस्तान से साओधिया तक दुभाई तक बिछाई गई है ठीक है फिर इसी तरह पाकिस्तान ये समुंदरों के अंदर है उसको सब्मरीन केबल कहते है न सब कहते है अकसर जब भी इंटरनेट वाले को फून करो यार तरह इंटरनेट क्यों नहीं चलता होलत ते केछा के लिए में दो lifts हाँ, में तो सब्मरीन केछा मैप लिखा और रहें हमें यह आगया सब्मरीन की केबिल का नक्षा ठीक है तो अब तो मैं तो यहां से देख लेता हूँ कि किसी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अभी पाकिस्तान में जो केबिल उत्री हुए हो किदर है वो उसके अंदर कोई प्राबलम होगी तो यहां पर वो शो हो रहा होता है यहां गया हमारा पाकिस्तान हमारा प्यारा पाकिस्तान यहां पर तीन केबलें इदर उत्री हुई है नहीं नहीं है ना यह केबलें गवादर पर उत्री हुई है यह गवादर है ना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस पता नहीं, बारा के गरीब केवल हैं, दस बारा केवले हैं, जो हमारे पास उत्री हुई हैं, और इन में से, अगर कोई केवल जो है, इस पर आप क्लिक करेंगे ना, केवल के उपर, तो ये केवल देखे कहा तक गई हैं, ट्रांस वर्ल्ड की जो केवल है, वो गल्फ, यू एई से कनेक्ट करती है, हमें ये केवल, सभी है, अच्छा, हमें तो नहीं केवल, अगर ये वली बता लगती, क्योंकि यहां पे जब ये केवल हैं, तो यहां से क्या करते हैं, ये पीटी सेल वाले, और ये ट्रांस अच्छा बिटिए सियल्ग ने पूरे पाकिस्तान में एक सीधीताः बिछाई हुई पीटी सेल कीतार जब कराचि, और बालोचेस्तान के उस बासर कोने तक और इधर कश्मीर तक पीटी सेल कीतार मौजूर गींजिवाज वालतों यूवालों आपकर कापर केबिल को तो व्हां तो पुरी दुनिया के अंदर जो एंटरेंट का जो इन्फरेस्ट्रूक्चर रहे ना यह तरों के ज़री अचा कुछ एन्दान अपकर समझ डीच ना थि जो कॉपर समझतेने तो लोग दो तो वो कपर के काबर केबल में यह ओता था कि खरेंट की जरीए वह पास होता था और वह जब अदर क्या हुटाया वह अधार होती यह था दिफ़ने में तो लगता है नाइलून की तार है वो फाइबर केबल आपको अगर मैं दिखाऊ ना कि इसते खूआ के अचल एकि ऊच्छ को सॉपिते हो फायबर के बल्ति है और दो にत्यूंत दूस्टों से असाल में मोटी तार एक इस पर इंसुलेशन लिए और ये जो या बिलकुल यह प्यम्हां है यह यह वाइट वाला तो यह जो हिससा भेसले आट चेए क्ट पेस अबगता चिसे तैक लोटा ही टोड़ा अब शिल्कै MATT अच्छा इसमें क्या होता है इस फ्लेक्सिबल शीशे में कि आप अगर यह वाला पार्ट देखे न तो इसके अंदर इन्होंने डिमोंस्ट्रेट किया है कि एक तरफ से रोशनी को दाखिल करते हैं और तार भले घूमी हुई हो मसला नहीं है दूसरी तरफ रोशनी वह पहु इसको मजीद डिसकस करेंगे कि यह तारों में असल में रोशनी एक डेटा को एक MP3 फाइल को या यूट्यूब की वीडियो को रोशनी में कैसे कर देता है कि वह तारों में वह रोशनी के जरीए चला जाए तो यह हम जब जब जावाशनी पढ़ेंगे ना आज से इन्शाल इन्टरनेट के जाएगा लेकिन इस तरह के इंटरनेट का नाम है इन्टरनेट करते हैं क्योंकि इन पचास कंप्यूटर में से गूगल डॉट कॉम तो कोई भी नहीं है गूगल डॉट कॉम तो नहीं है तो Google डॉट कॉम अमरीका में रखावाअ को कंप्यूटर है Google डॉट कॉम फ्य Śबूक डॉट कॉम ऑमरीका में रखाव üst तो यह क्ल lli एक ही नेट वरग यह पूरी दुन्या के जो कंप्यूटर है ना यानि मेरा कंप्यूटर और आपका हम दोनों का computer इस वक्ट जो हो उस internet के main network से जोड़ा गाए है तो हम internet उसी को कहेंगे जो वह एक main network है तो हम एंटरनेट उसी को कहेंगे जो एक main network है ठीक है जानी अमरीका में गहुमता हूँ कोई नियू यॉवयॉर्क में गहुमता हुशक्स जो मोबाइल पे इंटरनेट जिस्तमाल कर रहा है, मैं भी उसी नेटवर्क से कनेक्ट हूँ, ठीक है, और अब कभी आपके जहन में यह ख्याल भी आता होगा कि यार, अगर तो यह इंटरनेट कंप्यूटरों को जोडने से बन जाता है, और बले एक मेन नेटवर्क है, कोई म जाए जिसने है, वो उसकी कॉस्स पूरी करने के लिए, क्योंके सबमरीन के अंदर जो अभी नोकिया जो बेंकरफ्ट हो नोकिया की पतानेए, पहले फोन बड़े अच्छे आते थे, अब तो नोकिया के फोन नहीं आते, तो नोकिया ने फोन की कंपनी अल्मोस बंद कर दि उसके बाद शायद किसी ने बिचाई हो तो पता है, निउस बनी थी, कि इनो ने बहुत अच्छी केविल बिचाई है, वो हाई बैंडविर्ट वाली है और अच्छी वाली है, तो वो सारा पैसा नोकिया ने इसके अंदर लगा दिये, अच्छा, अब वो उन्होंने जो इन क्योंने कि उतारा गा, यह तारेगा है, इक कनेक्शन सेसेफे पाकिस्तन में जब उतारेगा तो पाकिस्तन में, जो जो उससे पैसे मेरी केबिल हाई, इसमें एक डेका और मेरा रेटा, गौर्शन पने को देक्स हे All that कि को तो भोबा लिचान की है तो यह से गोजारेंगे आपने गली के कोने तक कोई तार मिचाई हुई है, अब सम्हाँ उसको किसी का उससे मसला हल होता है, वो कहता है, जी मुझे भी आप दे दो connection, तो आप क्या बोलोगे उसको, आप बोलोगे यार मुझे कुछ ना को चार्जिस दो आप, तो इस तरह से इसको commercial इन्होंने किया कि इंटरनेट क्या होता है, ये आपको समझ आ गया, इंटरनेट बहुत सारे computer को तारों के जोड़ दिया, तो इंटरनेट बन गया, अच्छा, जब ये इंटरनेट तारों से जुड़ जाएगा, तो ये कुछ किस तरह का दिख जाएगा, वो ये आपको मैं दिखाता हूँ कि आपकोम मैं आपकोमित सारे ?। बहुत मैं आपकोमित आपकोमित खाएगा, तो इंटरनेटाएगा, अच्छाएगा, डवताइगा, झापकोमितूर थाएगा. अब इस तरह से बढ़ाएं जाते हैं आप बस यार मसला ये कि यहीं तक पड़ाते हैं इस से आगे नहीं जाते हूँ कोई अच्छी डाइग्राम मुझे नजर नहीं आरी है आप जो मैं दिखा सकूं आपको कैंड अफ इस है न इस तरह से बन जाया है अच्छा अब यह संस्टा से जो बन गया है तो इसमें आप इमेजन करें इमेजन करें कि यह पूरी धुनिया का इंटर्णेट अभी तो यह बहुत चोटे स्केल के उपर है पूरी धुनिया का Google.com का computer यह अमरीका में पड़ा होगा है और यह आप पाकिस्तान में बैठे होगा है अच्छा यहां से जवाब लिखते है ना Google.com तो रिक्वेस्ट यहां तक जाती है ठीक है ना जो हम बोलते हैं वेब साइट गूगल.com इस वेब साइट है ना वेब साइट का जया मतलब है वेब साइट किसी इसको कहते हैं अच्छा वेब तो इसको जो इंटर कनेक्टेड कंप्यूटर का जो यह देख रहे है ना जो जाल बनता है अगर 200 कंप्यूटर आपस में यह नेक्टेट हैं तो जाल की शकल इक्तियार कर जाएंगे तो इस निजबत से इसको एक निकनेम द सब्सक्राइब जारहों है मुवीज में दिखाते हैं ना बिलियन आयर होते हैं जी बिजनस चल रहे है पपा का अगयते हैं जी कंस्ट्रक्शन साइट पर जारहों है पपा के पास तो वह फिसिकल लोकेशन होती है तो वेब साइट जो है उस पूरे बड़े जाल के अंदर क साइट का मतलब होता है कि इस पूरे इंटरनेट के जाल के अंदर कोई एक गिरा हमारे केस में वो कम्प्यूटर है ठीक है हमारे केस में उस गिरा को हम क्या देते है उसको कहते है नौड उसको कहते है नौड यानि जितनी भी डिवाइस इस इंटरनेट के जाल से करेक्ट है भाचमगरा हो सकती है, तो इस इंटरनेट से कनेक्टेड यह जितने भी कंप्यूटर्स है या मोबाइल है तो इसको हम इन जेनरल कहते हैं नॉड्स हैं, क्यूंकि आज कल तो देखो चौल कोई DNS भी हो सकता है कि इसके बहुत सारे entities होती हैं बहुत सारे entities होती है जब submarine cable उतरती है गावादर पर तो हम तक पहुंचते पहुंचते भी बीच में बहुत सारे nods होता है तो यह जितने भी नॉड है, हर नॉड क्या है, इस जाल के अंदर एक गिरा है, और हर गिरा है जो एक साइट है, तो अगर मैं बुलता हूँ ना वेब साइट, तो वेब साइट का मतलब है कि इस पूरे इंटरनेट के जाल में कोई एक नॉड की बात हो रही है, कंप्यूटर उसका नाम रखे है, नॉड के जी वो जो कंप्यूट, पूरे इंटरनेट के अंदर जो नॉड है न, उनके सॉफ्ट्वेर, तो नॉड करके उसका इस निजबत से नाम रखे है, तो मैं ये बता रहा था जी, के वेब साइट जो है, मैं बैठा हूँ यहां पर इदर, और ग यहां से कनेक्ट है, यहां से चली जाएगी, फिर इदर से भी जा सकती है, इदर से भी जा सकती है, तो इदर से चली जाएगी मिसाल के दौर पर, फिर यहां जाएगी, और यहां से यहां तक पहुंच जाएगी, इसी तरह फिर रिस्पॉंस भी वापस आएगा आपके भू अगर इस रूम के अगर पचास कंप्यूटर हैं, सारे आपस में कनेक्टेड हैं, तो इसी तरह का उसमें रस्ता बनेगा पर कि कंप्यूटर वन को अगर कंप्यूटर 45 से बात करनी है तो उसके लिए बहुत सारे पॉसिबल रस्ते होंगे, कहीं से भी चला जाएगा और उसी कुछ पैसे वैसे कमाया जाते हैं, तो इंटरनेट को पब्लिक करनी के लिए क्या किया गया, कि जी सबसे पहले तो ना बिजनेस होते हैं जो इस्तमाल करेंगे इसको, सबसे पहले कोई भी एको सिस्टम होता है, सबसे पहले उसमें बिजनेस को इन्वाल्व किया जाता है, उसके बाद दूसरे चीज़ों को एको सिस्टम समझते हो ना कोई जरा एक बता दे आप में से इको सिस्टम की चीज़ को कहते हैं मुक्तलिफ किसम की मखलोग है यह तो तो तुमने एको सिस्टम सही बता है लेकिन बाइलोजी में कहते हैं अगर मैं सॉट्व्य के केस में कह रहा हूं एकोसिस्टम तो वह किसको कहेंगे उसके बाद दूसरी एंटिटीटी उसके अंदर है, वो थे वो कंपनीज, जिनों ने, एसके अप बनाई भी है ठीक है ना जैसे यह मीजान बैंक वालो न उसे पर डाली हुई है तो इसे में लागकी आप एंप सरव यहार यहार जो लोग इन करा थो उरी नहीं ती उसमें और फून नमर डाला होड़ सिन्व एहारा था एग लोड़ चैनκι निसे एशी सेLoad करो, और उसकोस कैसें है तर उसको सेलिए आहीं करते हैं अच्छा उसको टिकट वे लगाएं उसको कृटछा है, और नजी पया फिर थारी आफ्डम करता हूप है आप अपनी बना कर डाल दी अचा फिर यूजर जब आएगा उसने तो Facebook चलाना है WhatsApp चलाना है तो वो आकर उसको डाउनलोड करता है और इस्तमाल करता है अचा अब सोचो कि इन में से कोई एक भी गायब हो जाए गूगल वाले बोले हैं चोड़ो यार आप इम इसको और सब्सक्राइब में नहीं करता है यह जब ही तो नए फीचर आते हैं एन्डोर फोन में तो जैसे पहले यह एक डाई केमरे होता था अब दो तिन-तिन थों में तो तो उसको आपड़ मोफ कर गूगल वाले आचा अगर वो छोड़दे अगर तो आइसला क्या होगा। यूजर तो पता नहीं अपडेट ही नहीं होता, तो किसी और पर Blackberry पर मूफ कर जाएगा, Windows Phone है, iPhone है, पता नहीं, और कौन कौन से, तो यूजर कहीं और भागने ही करेगा, तो लेहाजा यूजर चला गया, तो बिजनस एप बना के करेंगे क्या, बिजनस जो है, फिर उसके लिए एप दोनों क्या करेंगे, किसी काम क्या नहीं है, अच्छा, वापिस लेहो यूजर को भी, अगर बिजनस मूफ आउट हो जाए, यानि मिजान बैंक वाले बोले हर, हम नहीं बनाते हैं Android के लिए, तो भी यूजर बोलेगा, यरी तो एप मुझे मिली नी जी, यूजर भी चला जाएगा, तो एको सिस्टम हम ऐसी चीज को कहते हैं, ऐसे सिस्टम को कहते हैं, जिसमें दो या तीन लोग आपस में दूसरे पर डिपेंडेंट हो, कोई एक भी हटे नहीं उसके अंदर से, तो वो सिस्टम निजाम खतम हो जाए, तबा हो जाए, जैसे बस सर्विस है अब बस सर्विस के अंदर किया है, जी ड्राइवर्स हैं, जो चलाते हैं, जो उनको रोजगार मिलता है, उसको चलाने से बस को, और भी सारे जो अंदर एंप्लॉईस है, उनका उससे रोजगार लगाव है, अचा फिर एक कंपनी है, जिसकी टोटल इंवेस्मेंट है, पूरी की तो जो सेट है, उसको रेविन्यू नहीं मिलेगा, तो उल्टिमेटली कितने दिन तक बिठा के तनखा देगा, थोड़े दिन हमें बुलेगा कि यार माजरत, अच्छा वापिस लिया हो अभी बंदों को, अब बंदे आ रहे हैं लेकिन ड्राइवर कम है, ड्राइवर कोई कि चलाना नहीं चाहता अगर बस को, तो लेहाजा क्या होगा कि सो की जगा पचास ड्राइवर होंगे, बस लेट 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 आई की, तो यूजर भी कहीं नहीं, डिस्टरब होगा, और यूजर भी चलागेगा, ठीक है, यूजर गया तो सेट को ऑटमेटिकली बंद करना बढ़ेगा, अच्छा, लास्ट में सबसे हो सेट है, वो सेट अगर बसों को रिपेर ना करे, बसों को मेंटेन ना करे, जो कर रोड बगरा खराब होते हैं, जो भी जाल बगरा, जो सिस्टम घुलेटर्स हैं, और उनकी मेंटेनस रोक दे अगर, तो भी क्या होगा, आइस् प्रबंद पढ़ें सारे पैदल जाना पड़ता है तो यह ecosystem में वह इस तरह की चीज को कहते हैं यह भाइयोजीकली भी हो सकते हैं शैसे हमारे मूँ के अंदर भी एक ecosystem है अगर किसी को को नहीं कोता है तो हमारे मुँ के अंदर भी बहुत सारे ऐसे बैक्टेरिया जो हमारे मूह के अंदर ही पैदा होते हैं और यहीं पर खाना खाते हैं पॉटी भी करते हैं और यहीं पर उनका इंतखाल हो जाता है तो वह हमारे मूह के अंदर ही उनका एको सिस्टम है बहुत सारे ऐसे बैक्टेरिया जो हमारे स्टमक के अंदर होते हैं हमार सटेंगे बाइट, इसमय सोफ करता है गाल को ओरब डिवार में आपको उसे नहीं आद मौको और vast यह बात हो गई यार यार इको सिस्टम ना तो यह इंटरनेट का जो इको सिस्टम है ना इसके अंदर भी बिजनस को सबसे पहले एंटर किया जाएगा तभी यह अमरिशलाइज होगा तो जी बिजनस के बास गये इनोंने बोला के यार आप जो यह पंफलेट चापते हो ना हर यह इसना बुदन वालला भी आप को अपने दिया पंपलत को साथ लेतर साथ होगा तो वो उन्होंने का कि यार आपने यो ऐसे बाता हो जिआ चापा ए मुदनिया को पैसे यह जो छैंशला टेख्यों आपने तो डिए घर लेत्यं पीछे फ्रिज का rate change हो जाता है तो वो pamphlet तो पुराने है उसके पास उसको नहीं बता लगेगा अचा लेहाजा यह जब वो सोच कर आएगा कि यार फ्रिज तो 70,000 का है यहां कि वो देखेगा फ्रिज तो 2,000,000 का हो चुका है तो फिर क्या होगा यह तो बड़ा मसला है तो हमें काम करेंगे आपका यह pamphlet ना इसका डिजिटल वरजन मनाएंगे जो के computer में खुलेगा website के नाम से उसको इन्होंने market किया ठीक है यह आपकी website बना देंगे अच्छा और उसमें क्या होगा कि आप जब चाहें उसको update करेंगे उस website को अच्छा उससे क्या होगा जैसे ही वह website update होगी तो आपका जो यूजर है उसके पास भी वह update हुई website नगर आएगी अच्छा तो यह बड़ा अच्छा काम होगी है बिजनस ने का जी बहतरीन जबरदस्त करो शुरू करते हैं कागस वाले pamphlet उन्होंने खतम तो नहीं किया आज भी खतम नहीं किया आज भी सब अच्छा लेंग्वेज काउन सी? HTML. अच्छा क्या इसका मतलब है? HTML का? Hypertext Markup Language. अच्छा तो यह language इन्होंने तर्तीब दी? अच्छा क्या मतलब है? जी Hypertext Markup Language. चलो Hypertext Attack हो भी. सिर्फ Markup सिर्फ Markup बताओ किसी इसको कहते हैं अंग्रेजी में किसी को बता है? Markup किसी इसको कह क्लास? आप मार्कर कुछ से मुझ काम करते हैं। उन तमाम चीजों के आता है। जो जर्नल तयार करते हिसे जर्नल के रें अप। नीचे एक लाइन डाल दी, तो पहल करनी सी बुलट पॉइंट्स मोइ कुछ बाते लिख दी, फिर नीचे डाइग्राम बना दिया। तो पेंसे या मार्कर से या पैंसल से जो भी आप चीज लिख रहा होते है ने इसी पेपर के ओपर, all of these things are called markups, जैसे कोई होता है, मैं कोई बुक पढ़ रहा हूं, अब मुझे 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 लगे लगे, उसके नीचे मैं अंडरलाइन कर दिया, तो वो अंडरलाइन कि बिर खिंदेक हैं, कि अन्ः मा रहा हूँ, जैसी कोई तो ऑफ़ीय। और अएंगरजी में बरॉप इदाएन, हम आम फहां में, हम उसको mark-up नहीं कहते हैं, हम उसको कहते हैं निशान, हम इसको कहते हैं निशान, लगा दो जी को आजब आज़ के हैं श्ते हैं, के वह कहत तो बच्चे को इस तरह से वह चैप्टर पढ़ाया जाया कि उस चैप्टर को पढ़ने के बाद जो आखिर में पांच सवाल लिख्यों बच्चा को इसका बच्चा करा है इस चैप्टर के अगर। अच्छा तो यह होना चाहिए अच्छा जो टीचर को कहते हैं निशान मार और साइन किया और हो गया है टीचर का साइन होना दो हुगी है हलाके वो तो responsibility यह थी कि वो टीचर उसको check करें कि बच्चे ने जो यह पांच सवाल का जवाब खुद से सोच कर लिखा है आया कि वो सही जवाब लिखा या गलत लिखा और रिस्पॉंसिबिलिटी तो यह थी ना असल में और अब्वियस बात है कितनी ऑब्वियस बात है यह लेकिन यह आप देखें पता नहीं कहां से शुरू हुए सिलसला और यह आप देखें कराची से पिशावर तक यही सिलसला चलता है और भी इसलामबाद वगएर में लड़क में क्या होगा कि आपको पढ़ाया जाएगा जैसी हम एक टॉपिक कम्प्लीट करेंगे तो आपका एक बाकाइदा टेस्ट होगा उस टेस्ट में आपको जो भी सवाल दिये जाएंगे आप उसका जवाब वहां पर लिखेंगे अब आया कि आपने वह जवाब सही लिखा य आपको पतले कि अच्छा है और मैंने 80 परसंट जवाब सही लिखें तो 20 परसंट में गलत कर दिये तो इसका मतलब मुझे मजीद इंप्रूव्मेंट की सुर होता है ठीक है अगर आपके तमाम जवाबाद सही होंगे तो 100 परसंट आपको दे दिये जाएगा ठीक है और इस क्योंकि टेस्ट वगरा के मामला सारे मैंजमेंट देखती है वो हमारा काम टीचर्स का होता निया हम एक दफा क्वेस्टन बना देते हैं वो फिर उसी को यूज करते रहते हैं तो लेकिन आपने यह माइंट साइट यहां पर नहीं रखना कि पासिंग मार्क 75 है तो आपने 75 असल में तो आपने 100% परसंट लेना है जवड़ा तो उस ही से पता लगेगा कि आपने जो चैप्टर पढ़ा है या टीचर ने आप पढ़ा है आया कि आपको पुरी तरह समझ आया कि अन्ही आया गर पुरी तरह समझ आया ज़र जवाब सही होनी चाहिए तो सारे जवाब स जो भी मार्कर से काम करते हैं हम उसको मार्कप कहते हैं और यही चीज अगर मुझे एक कम्प्यूटर को समझानी है Отut do more Peter does okay जब पर मुझे एक कि ज़र होता है किस लैंगवेघ को समझ तो एसको इसका मतलब क्या हुआ कि मार्कप लैंवेच को इस्तमाल करते हुए मैं वो सारख काम कम्प्यूटर करौंगा जो मैं किस पर कारता था अपने जर्म內ल पर मार्कर से करता था यहीं कि मैं हेडिंग मैं बुलेट पॉइंट्स लगा सकता हूँ, मैं उसके नीचे डायग्राम बना सकता हूँ, किसी इसको बोल्ड करके लिख दिया, मैंने किसी इस खोड़ा इटालिक कर लिया, यह सारे काम उस लेंग्विज के अंदर यह मौझूद होंगे, जो भी काम मैं मार्कर से, अपनी स् क्मा जागया का क्या मतलग होगा, यह मतलग है यह यह सोफियर क्ज़रिया, है मतलग होगा, आचा हम मतलग हुआ यह सा्थ-रिप्र-akt Oxford क कर द। ilसक्ताई, हर जो पक्तुरर हम सम रन ठाश्ज कोई अव्यक्राषट कर सा-हीर्ज की इला हुआ हार। द। पर क्लिक कर सकें맛 और आप पिस पूहीं भी मिता सकता है हाइपर मतलब तो अंगले खुस्टे में होता है ना तो क्या टेक्स घुस्टे में है यहाँ है अगाई पर टेक्स यह उस तीस को कहते है के जैसे पंफलेट ने काशल को unity अदि न यह करंव सबूंस करता काश्य पर क्या करता है यह किरता दो डेंटा यहां जा आ Il कोश्च नहीं करता यह इ यह न यह है यह आप काशब तेकस सब्सक्राविव मार्क कशवत मों सापलेंगए यह को इस थीम्ल स्की अधर किसी तो जिए इतनी अबलियत रखता है कि वो रिस्पॉंस करेगा वह इपर ठीक है वो डेड नहीं है वो वह इपर टेक्स रिंगा जिटने भी विखाई होगी उस पर अगर मैं हाथ रखोई यह उस करूं तो वह कुछ न कुछ मुझेन सामने से रिस्पांस कर देगा। करूँगा किसी दूआ खोटोँ कोल ऐल झायगी यह क्लिक करहूंगा कोी वीडियो प्ले हो जाएगी तो यहां पर मतलब dele नहीं है, यह पे में सब्सक्राव तो पेज güld करूँ एल नड एडरस लिखते हैं, जैसे के जी, coffee shop.com, तो वह उसका coffee shop की website open हो जाती है, वह pamphlet open हो जाता है, जब वह दुगान वाला update करना चाहता है, उसको update करता है, यहापे भी update हो जाती है, फॉरण, ठीक है, तो यह हमने website की पूरी analogy को समझ लिया, अच्छा, अब हमने यह करना है, कि हम अब यह वेब की दुनिया ना website से बहुत आगे निकल चुकी है, तो यह जो इतनी website है, जो इतनी बात है, वो तो हम आज ही बना लेते हैं, पहली दिन में, कि एक छोड़ी सी website बना कर और उसको इंटरनेट पर चड़ा दें, यह हम आज की दिन कर लेते हैं, क्या ख्याल है, यह क्योंकि मैं बता रहा हूँ बात यह 80s की बात बता रहा हूँ, 80s में जब नहा नहा जो इंटरनेट को पबलिक किया गया, तो यह काम उस वक्त होता था, अभी दुनिया बहुत आगे निकल गई, अब वो आगे क्या निकल गई है, वो हम देखेंगे वक्त के साथ साथ स तो हम आजाते हैं जी, हेलो वर्ड बनाने के लिए न, स्क्रीन भी मैं आपको दिखा देता हूँ अपनी